कि नमस्कार दोस्तों आपके अपने यूटूब चैनल दिन इस टेकनिकल क्लासेस में आपका स्वागत है तो फ्रेंट्स आज का अपना एक नया चेप्टर एगा उसका नाम है ट्रांसफोर्मर तो फ्रेंट्स सबसे पहले मैं आपसे बताना चाहूंगा कि जो मेरे चैनल पर अनो नए आया है है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें तो फ्रेंट्स आज का अपना चेप्टर है Transformers ट्रांसफोर्मर से रिलेटेड हम निमी असाइंडमेंट का सुलूशन कर रहेते हैं तो निमी असाइंडमेंट के सुलूशन में आज का चेप्टर अपना रहेगा ट्रांसफोर्मर तो transformer के हम question करते हैं उसके हिसाब से हम transformer काफी बड़ा chapter है और देखा जाए तो electrician theory में बहुत important chapter है क्योंकि इस chapter से बहुत सार questions exam में पूछे जाते हैं उसी हिसाब से हम इसका आज solution करेंगे निमे assignment के जो question है उसका question देखें उसका answer solution करेंगे तो आज का session हम start करते हैं ठीक है तो आज का अपना पहला question है उर्च आवड़ती अपर्यों के लिए किस परकार के transformer का appeal किया जाता है तो हमें देखना है कि उस्ग आवड़ती है उसमें किस transformer का आप्यों किया जाता है तो क्या है first option अपना वर्स्टॉप्टन है,振ो स्थ फिर्स्टोप्ट है, रिंग कॉर। तोुature का किया जाता है, नहीं किया जाता है, फिरेट कॉर। सिलकॉन श्टिल और, कोर ट्रांस्फॉर्मर का या, रवह कौर, तो हम इसमें किसका उप्यों करते हैं। تو फ्रेंड्स इसमें आप देखेंगे तो जो जो चारवर्ती ट्रांस्वॉर्मर में होता है वो फेरेड कोर का ट्रांस्फॉर्मर का उफ्शॉ किया जाता है ठीक है तो इसमें भी ओपसंन इसका का राय टांसर होगा ठीक है फ्रेंट्स नेस्ट कोशन तो अपना नेक्स्ट कोशन रहेगा एक आदर्स ट्रांस्पों में प्रात्मिक वल्टेज एवन और माद्मिक वल्टेज एटू वीटू के बीच का संबंध है तो ओप्षन देखते हैं अपन अपने उप्षन रहेगा कि एवन इस गुल टू वीवन और एटू इस गुल टू वीटू या एवन ग्रेट देन वीवन और एटू ग्रेट देन वीटू या एवन लेस देन वीवन या एटू लेस देन वीटू या एवन इस गुल टू एटू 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 इस गुल टू वीवन तो अपना राइट अंसर क्या होगा तो अपना राइट आंसर होगा यह जो होता है E1 is equal to V1 होता है voltage और E2 is equal to V2 होता है तो आपना राइट आंसर यह होगा ठीक है friends ठीक है next question देखते हैं हाँ तो इसका क्या हुआ है कि ट्रांस्फॉर्मर में गांजर्वेटर का कारिय क्या होता है तो देखते हैं नमी में प्रोवेश को रोकता है वायन में उष्मा को स्तनहंतरीत करता है या अन्तरीध दबाव छोड़ने की अनुमतिे देता है या लोड भिक्ता के कारण ते लस्तर में विस्तार की अनुमति देता है तो है तो अपने के अंस्वरवाद डियां शरीे में बिल्कुल सही लोड भिता के कारण यह दर के लिशैर के अनुमति देता है तो डि about sa n inka बिलकुल है transformer में तो हम उसमें से कौन सी honey को निकालते हैं तो अपन सबसे पहले हम देखते हैं कि दो आपन सर्कुट होता है जो दीना लूड की होता है और एक स्वोड विप्रोड की होता है जो पर फोड़ बेखाए झाल तो ऑपन सर्कुट में हम क्या निकालते हैं एरिन लोस निकालते है और सोर्ट đi में कोपर लोस निकालते हैं तो अपना उप्शन देखते हैं की देजी का फस्ट आप्शन तामर्हानी में भी needs in कमा गूपनिक और भी आनी निकालते है उइस त्रिस अःघ्ण ये दोनब नहीं तो ताम रहानी बिल्कुल सही होगा, तो हम ताम रहानी निकालते हैं, नेक्स्ट वोशन, ट्रांस्फोर्म में वोल्टेज के पर्तिशत विने में की करना करें यह दिस सुनने भार वल्टेज, 244 वोल्टेज और पूर्ण भार वोल्टेज, 220 वोल्टेज, तो फ्रेंट्स इस क्या करते हैं तो होता है किया होता है यह noHowux बोल्टेज अरहे एक मेट इन्हो bliss टीज मैने आफ यह फूल लोड वल्टेज कापन यह फूल लोड वोल्टेज एंटो हां ड्रेट होता है थे तुम हुम वेल्य पूट करेंगे तो हम बेलिपूट करेंगे तो क्या आगा नोलोज हमें क्या दे रहा है दोसो चालीस मैनस दोसो बीस अपन दोसो चालीस इंटू हंड्रेट ठीक है तो क्या होगा तो हम यह लिखेंगे तो इसका सॉलुशन करके तो यहां बचाएगा बीस अपन दोसो बीस इंटू हंड्रेट तो यहां से यह कटा ठीक है यह यहां बचाएगा दस यह बचाएगा ठीक तो जैसे करेंगे अब हो गया यह यहां हो गया दोसो दो सो अपन ग्यारा ठीक है तो अपना अंसर आएगा दो सो अपन ग्यारा वेलिव पूट करेंगे हम तो क्या अंसर आएगा 9.09% परसेंट आएगा तो D option इसका बिल्गों सहोगा यह D option इसका सही है ठीक है फ्रेंट तो D option इसका सही next question टांस्फवर में टुकडे टुकडे में कोर का उप्यों करने का उदेशी क्या है तो D option देखते हैं ताम रहा मेंनी को कम करें इस तरीशानी को कम करें या अंतरीक सती को कम करें या बहुटदार नहीं को कम करने के तो हम जो इसमें टुकडे में टुकडे करका उप्यों किया जाता है तो इसमें एक प्रस्फवार में के विदिदेर के तो यह तो इकौन सी विदिदेर के अधिकतम दस्ता प्राप्त करने के लिए क्या शरत होती है तो वही अगर ट्रांस्पोर्म अधिकतम दस्ता प्राप्त करने के लिए अधिकतम दस्ता है तो ताम रहानी और को और क्या हो दिये है अधिकतम दुक्सता का फॉर्मुला होता है ठीक है नेक्स दोसन है सा ट्रांस्पोर्माr में बख लिल्यके कैसिश प्लोट्स्ट का कारी क्या यहतं है तो ट्रांस्पोर्माब का क्या यह दिज्बशल wizard्री सब्चा करें यह थो देखना है तोम देखते हैं और आफशन देखन देक्ते तो यह तो तक के लिए मिलते अगले वीडियो में अगर मेरा वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तब तक के लिए जय हिन जय वारत झाल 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 झा